सो, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं complete boat wave neo plus smart watch को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके कंप्लीट एक एक फीचर्स कैसे यूज़ कर सकते हैं, खुद का फ़ोटो सेट करना या फिर ब्लूटूथ कॉलिंग ऑन होना है एंड अगर कोई भी प्रॉब्लम भी आ रहा है तो उस वीडियो में इस वीडियो में मैं कंप्लीट बताने वाला हूँ। तो चलिए फटाफट इस वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हमारे स्मार्ट वॉच को जो है ऑन कर लेना है। तो देख सकते हैं स्मार्ट वॉच हमारा ऑन है एंड स्मार्ट वॉच को फ़ोन के पास में रखना है। एंड उसके बाद क्या करना है, आपको प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पे चले जाना है। एंड ये एप्लीकेशन है boat crest करके, इसको आपको इंस्टॉल कर लेना है, डाउनलोड कर लेना है। सो ये देख सकते हैं इसको हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया है, डाउनलोड कर लिया है। इसको ओपन करने से पहले कुछ सेटिंग्स आपको आपके फ़ोन में करनी होंगी। सबसे पहले क्या करना है, आपको जो है ब्लूटूथ ऑन कर देना है अपने स्मार्टफोन में एंड ऑल्सो आपके फ़ोन का लोकेशन ऑन कर देना है एंड आपके फ़ोन में इंटरनेट कनेक्शन भी ऑन होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद हमें इस ऐप को ओपन करना है कुछ इस तरीके से, तो इसको हम ओपन कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे ओपन हो रहा है, कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक कर देते हैं, ठीक है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे आप अपना जो भी फ़ोन नंबर है वो डाल देना है। फ़ोन नंबर डालने के बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। सेंड ओटीपी पे क्लिक करने के बाद जो भी ओटीपी आएगा आपको यहाँ पे डाल के वेरीफाई कर लेना है। सो देख सकते हैं ओटीपी से हमने वेरीफाई कर लिया है, वेरिफिकेशन सक्सेसफुल हो गया है। उसके बाद हमें यहाँ पे कंटिन्यू टू पेयरिंग पे क्लिक करना है, जो रेड वाला बटन है इस पर क्लिक करना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे ग्रांट परमिशन पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। यहाँ से वाइल यूजिंग the app पे क्लिक कर देना है एंड कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो एक सर्च का ऑप्शन है, सर्च here, ठीक है। इस सर्च वाले ऑप्शन में जाके हमें यहाँ पे सर्च करना है वेव, वेव नियो, ठीक है। यहाँ पे वेव नियो सर्च करना है, N E O, wave neo plus, ठीक है, P L U S, wave neo plus करके आप सर्च करोगे तो यहाँ पे हमारा स्मार्ट वॉच आ जाएगा वेव नियो प्लस। इस पे हमें क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद ये कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा, यहाँ पे वेट करना है। उसके बाद फिर से यहाँ पे नियो प्लस करके आएगा, इस पे फिर से हमें जो एक बार क्लिक कर देना है। इतना करने के बाद देख सकते हैं हमारा स्मार्ट वॉच स्मार्टफोन से कनेक्ट हो रहा है एंड अभी आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से कंप्लीट कनेक्ट हो गया है। स्मार्ट वॉच में भी नोटिफिकेशन आ गया है, पेयरिंग सक्सेसफुल। एंड देख सकते हो यहाँ पे सबसे ऊपर एक परमिशन रिक्वेस्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे हमें क्लिक करना है। आपके पास भी आएगा, यहाँ पे ऑथराइज पे उसके बाद क्लिक कर देना है। आपके पास ऑलो का भी ऑप्शन आ सकता है, तो यहाँ पे ऑथराइज या फिर ऑलो कर देना है। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ से ब्लूटूथ से हमारा स्मार्ट वॉच जो है कनेक्ट हो गया है। एंड अगर डायरेक्ट ब्लूटूथ से कनेक्ट नहीं होता है तो आपको क्या है, मैनुअली जाना है, ब्लूटूथ सेटिंग में चले जाना है। ब्लूटूथ सेटिंग में जाने के बाद ये आपको सर्च कर लेना है, ब्लूटूथ सेटिंग में नियो प्लस करके ये आ जाएगा एंड आपको मैनुअली जो है कनेक्ट कर लेना है। एंड कनेक्ट करने के बाद इसके सामने देख सकते हो एक ऑप्शन आ रहा है ब्लूटूथ सेटिंग में, तो यहाँ पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हो कुछ ऑप्शंस है। तो यहाँ पे फ़ोन ऑडियो को ऑन रखना है अगर कॉलिंग फीचर को यूज़ करना है। मीडिया ऑडियो को आप ऑन कर सकते हो अगर आप म्यूजिक वगैरह आप अगर स्मार्ट वॉच में प्ले करना चाहते हो, अगर आप साउंड चाहते हो स्मार्ट वॉच में आए तो आप मीडिया ऑडियो को ऑन रख सकते हो। एंड कॉन्टैक्ट शेयरिंग वाला ऑप्शन अगर आप में ऑफ रहेगा तो इसको ज़रूर ऑन करना है ताकि जो भी कॉल वगैरह आए तो कॉन्टैक्ट का नेम दिखे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से ये सेटिंग्स आपको कर लेना है। फिर से हम आ जाते हैं इसके ऐप पे, तो देख सकते हैं कनेक्टेड हो गया, कुछ ऐसा ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कंप्लीट कुछ इस तरीके से ओपन हो रहा है। एंड एक एक स्टेप आपको ध्यान से फॉलो करना है जो भी मैं बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा लोडिंग हो रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हम वेट करते हैं। एंड देख सकते हैं कुछ ऐसा ऑप्शन आ रहा है, something and something wrong show कर रहा है। तो यहाँ पे फिर से हम क्लिक करते हैं गेट स्टार्टेड पे। ध्यान रखना आपका जो इंटरनेट कनेक्शन जो है काफ़ी अच्छा होना चाहिए। एंड यहाँ पे देख सकते हैं फिर से हम थोड़ा सा वेट करते हैं। एंड यहाँ पे फिर से लोडिंग हो रहा है। एंड हमारा स्मार्ट वॉच भी ऑन है, स्मार्ट वॉच आपका ऑन होना चाहिए। एंड थोड़ा सा हम और वेट करते हैं यहाँ पे। यहाँ पे देख सकते हो कनेक्ट हो गया है कंप्लीट। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप आ गया है, यहाँ पे कंटिन्यू टू होम पेज पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। And continue to home page पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको आपको क्या करना है, यहाँ पे my watch का एक ऑप्शन है, तो my watch वाले ऑप्शन पे चले जाना है। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हो कंप्लीट कुछ इस तरीके से शो करेगा। यहाँ पे बैटरी परसेंटेज वगैरह कंप्लीट शो कर रहा है। उसके बाद देख सकते हो यहाँ पे एक ऑप्शन है चेंज वॉच फेसेस का, ठीक है। यहाँ पे चेंज वॉच फेस का ऑप्शन है, आप देख सकते हो यहाँ पे। यहाँ पे हमें क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी सारे आपको क्लाउड, क्लाउड में आपको काफ़ी सारे यहाँ पे वॉच फेसेस देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि अलग-अलग तरीके के आप सेट कर सकते हो। कोई भी अगर सेट करना है तो सिंपली उस पर क्लिक करना है एंड अपडेट ऑन वॉच पे जैसे ही आप क्लिक करोगे कुछ इस तरीके से तो ये सेट होना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे देख सकते हो स्टार्ट हो गया है एंड कुछ ही सेकेंडों में जो है ये सेट हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हो तीन परसेंट, टेन परसेंट हो गया। सो देख सकते हैं यहाँ पे एट्टी परसेंट प्लस हो गया, ऑलमोस्ट यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होने ही वाला है। एंड हंड्रेड परसेंट होते ही जो हम फोटो सेट कर रहे थे हमारे स्मार्ट वॉच पे सेट हो गया। सो कुछ इस तरीके से कोई भी फोटो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। अब बात करें आप खुद का फोटो कैसे आप स्मार्ट वॉच पे सेट कर सकते हो। सो देख सकते हो क्लाउड के बाजू में एक माई क्रिएशन का ऑप्शन है। सो यहाँ पे आ जाना है माई क्रिएशन वाले ऑप्शन में। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट वॉच फेस पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऑप्शन है, देख सकते हैं, यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद कंप्लीट कुछ ऐसा ऑप्शन ओपन होगा। यहाँ पे हमें स्किप कर देना है कुछ इस तरीके से। उसके बाद देख सकते हो सबसे पहले ऑप्शन है बैकग्राउंड का, तो बैकग्राउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आपको गैलरी में चले जाना है। गैलरी से कोई भी पिक्चर, कोई भी फोटो जो भी आप सेट करना चाहते हैं आपको सिलेक्ट कर लेना है। सो यहाँ से हम आ जाते हैं एंड कंप्लीट यहाँ से अभी मेरे पास एक ये देख सकते हैं स्क्रीनशॉट पड़ा हुआ है, तो इसको मैं सेट करके दिखाता हूँ। बाकी इसी तरीके से कोई भी खुद का फोटो या फिर कोई भी पिक्चर हो आप गैलरी से डायरेक्ट स्मार्ट वॉच पे सेट कर सकते हो, कंप्लीट यही प्रोसेस का यूज़ करके। तो सपोज आप ये मान के चलो एक फोटो है, फिलहाल ये स्क्रीनशॉट है, यहाँ पे मैं कुछ इस तरीके से सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपको अपने हिसाब से यहाँ पे आप क्रॉप भी कर सकते हो एंड फाइनली यहाँ पे देख सकते हो मैं इसको क्रॉप कर लेता हूँ कुछ इस तरीके से।
एंड कुछ इस तरीके से कोई भी फ़ोटो को आप क्रॉप भी कर सकते हो, आपको कितना सेट करना है वो आपको यहाँ पे देख लेना है। सो यहाँ पे मैं इसको कुछ इस तरीके से क्रॉप कर देता हूँ। एंड क्रॉप करने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके से मैं एडजस्ट कर लेता हूँ। एंड नीचे ऑप्शन है एक सेव का, तो यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका वॉच फेस शो होगा। यहाँ पे आप प्रीव्यू देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पे टाइम का ऑप्शन है, टाइम वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ से आप फॉन्ट सिलेक्ट कर सकते हो किस फॉन्ट में टाइम रहना चाहिए। एंड यहाँ से आप कलर भी सिलेक्ट कर सकते हो। सो यहाँ पे मैं कलर भी सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फिलहाल यहाँ पे मैं ब्लैक कलर सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे सेट पे क्लिक कर देता हूँ। एंड यहाँ पे जैसे मैं इस पे राइट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा टाइम आ गया, यहाँ पे रख सकता हूँ। एंड पहले से भी एक टाइम है यहाँ पे, तो इसको टाइम पे क्लिक करके जो इसको मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ कुछ इस तरीके से। डिलीट वाले आइकन पे क्लिक करके यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ। सो यहाँ पे एक बार मैं क्लिक करता हूँ, डिलीट का आइकन आया, यहाँ पे देख सकते हैं डिलीट हो गया। आगे बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो डेट का ऑप्शन है, यहाँ से आप डेट भी सेट कर सकते हो। डेट का भी फॉन्ट सिलेक्ट कर लेना है, कलर सिलेक्ट कर लेना है। एंड यहाँ पे राइट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे डेट भी आ जाएगा, यहाँ पे डेट को सेट कर लेना है अपने हिसाब से। और भी कुछ यहाँ पे आप ऐड कर सकते हो। उसके बाद आपको क्या करना है, सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सेव वाले ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा। अगर आपको अभी सेट करना है स्मार्ट वॉच पे तो अप्लाई now पे क्लिक कर देना है। अप्लाई now पे क्लिक करते ही देख सकते हो सेट होना स्टार्ट हो गया है। अभी जीरो परसेंट शो कर रहा है। एंड यहाँ पे देख सकते हो कंप्लीट यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। एंड थोड़ी ही कुछ ही सेकेंडों में जो है ये खुद का फोटो जो है जो भी हम गैलरी से सेट कर रहे हैं ये हमारे स्मार्ट वॉच पे सेट हो जाएगा। तो थोड़ा सा और हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं 80% हो गया है एंड यहाँ पे 90% हो गया है एंड देख सकते हैं 100% होने ही वाला है। एंड 100% होते ही देख सकते हो कुछ इस तरीके से काफ़ी इजीली जो हमारा गैलरी के जो भी हम फोटो सेट कर रहे थे वो यहाँ पे सेट हो चुका है। तो कुछ इसी तरीके से जो आप कोई भी पिक्चर कोई भी फोटो जो है गैलरी से डायरेक्ट स्मार्ट वॉच पे सेट कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ पे अगर आप डिस्प्ले पे स्मार्ट वॉच पे प्रेस करके रखते हो तो कुछ वॉच फीचर्स जो आप वॉच से भी चेंज कर सकते हो कुछ इस तरीके से, जैसे कि आप देख पा रहे हो। एंड चलिए आगे बात करते हैं और फीचर्स को हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो यहाँ से हम बैक आ जाते हैं एंड बैक आने के बाद फिर से यहाँ पे हम सॉरी इसको स्किप करते हैं। एंड यहाँ पे फिर से जो ऑप्शन है my watch के ऑप्शन पे यहाँ पे हम चले जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं my watch का ऑप्शन है, यहाँ पे हम आ जाते हैं। My watch वाले ऑप्शन पे यहाँ पे स्क्रॉल अप करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो वॉच सेटिंग्स करके एक ऑप्शन है। वॉच सेटिंग्स वाले ऑप्शन में चले जाना है। यहाँ पे देख सकते हो वॉच फीचर करके है, यहाँ पे देख सकते हो वॉच फीचर्स करके एक ऑप्शन है, यहाँ पे हमें क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद देख सकते हो यहाँ पे ब्लूटूथ कॉलिंग का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। तो अगर हम इस पर क्लिक करते हैं ब्लूटूथ कॉलिंग वाले ऑप्शन पे तो यहाँ पे देख सकते हैं कॉल नोटिफिकेशन जो है अभी डिसेबल है, तो इस पर हमें क्लिक करना है कॉल नोटिफिकेशन पे। उसके बाद यहाँ से कॉल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना है। जो भी परमिशन मांगा आपको ऑलो कर देना है कुछ इस तरीके से। एंड कुछ इस तरीके से देख सकते हैं ऑप्शन आएगा। एंड यहाँ पे नोटिफिकेशन एसेस करके एक ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से हमें boat crest जो ऐप है हमारा उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। तो boat crest app को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ से जो है ऑलो कर देना है इसको कुछ इस तरीके से। फिर से हमें बैक आ जाना है।
बैक आने के बाद यहाँ से एसएमएस नोटिफिकेशन भी यहाँ से आप ऑन कर सकते हो। यहाँ से ऐप नोटिफिकेशन को ऑन कर सकते हो, जो भी सोशल मीडिया का नोटिफिकेशन वगैरह चाहिए वो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। सपोज अगर मुझे व्हाट्सएप का नोटिफिकेशन चाहिए तो व्हाट्सएप पे कुछ इस तरीके से मैं टिक कर दूंगा यहाँ पे। एंड टिक करने के बाद यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। कुछ इस तरीके से सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे ओके कर देंगे तो ये कंप्लीट ये सेटअप हो जाएगा। एंड यहाँ पे देख सकते हैं एक और ऑप्शन है your synced contact. तो अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से एंड अगर हम ऐड कॉन्टैक्ट्स पे क्लिक करेंगे तो कुछ कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ जाएंगे आपके जो भी स्मार्टफोन में होंगे। तो यहाँ से जो भी ऐड करना है सिलेक्ट करके एंड यहाँ पे सेव कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर देना है। तो ये कॉन्टैक्ट जो है सेट हो जाएगा एंड ये कॉन्टैक्ट जो है हमारे स्मार्ट वॉच में शो होगा एंड वहाँ से हम क्लिक करके इस पर कॉल भी कर सकते हैं। एंड चलिए एक बार आपको लाइव कॉलिंग दिखा देता हूँ एंड नोटिफिकेशन सेंड करके दिखा देता हूँ। सो फिलहाल मैंने एक दूसरे स्मार्टफोन से इस स्मार्टफोन पे नोटिफिकेशन सेंड कर दिया है व्हाट्सएप पे एंड देख सकते हैं रिसीव हो गया है कुछ इस तरीके से। एंड स्मार्टफोन में भी हमारे नोटिफिकेशन आ गया है एंड स्मार्ट वॉच में भी देख सकते हो कुछ इस तरीके से कोई भी व्हाट्सएप का मैसेज वगैरह आएगा तो आप देख सकते हो। फिलहाल मैंने हेलो लिख के सेंड किया है तो देख सकते हो कुछ इस तरीके से शो कर रहा है। एंड स्मार्ट वॉच में आप स्लाइड राइट करके कुछ इस तरीके से यहाँ से कंप्लीट जो है व्यू कर सकते हो, मैसेजेस वगैरह जो भी आएंगे आप देख सकते हो। सो चलिए एक बार कॉलिंग का दिखा दूं तो दूसरे स्मार्टफोन से मैंने कॉल कर दिया है, देख सकते हैं कॉल आ भी गया है हमारे स्मार्टफोन में भी एंड स्मार्ट वॉच में भी। सो कुछ इस तरीके से कॉल आएगा तो शो होगा। यहाँ से आप क्विक रिप्लाई भी कर सकते हो एंड क्विक रिप्लाई देख सकते हो यहाँ से आप कर सकते हो। फिलहाल क्विक रिप्लाई हमने ऑन नहीं किया है, अभी हम ऐप से ऑन करेंगे तो यहाँ पे शो करेगा, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। एंड यहाँ से आप कॉल को रिसीव या रिजेक्ट कर सकते हो एंड यहाँ से कुछ इस तरीके से रिसीव करके कंप्लीट जो है स्मार्ट वॉच से कॉल पे बात कर सकते हो। सो ये तो हो गया कंप्लीट कॉलिंग एंड नोटिफिकेशन का आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हो। यहाँ से मैं फिलहाल रिजेक्ट कर देता हूँ। एंड चलिए आगे बात करते हैं और फीचर्स का हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। सो चलिए फिलहाल यहाँ से हम बैक आ जाते हैं, फिर से यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। एंड बैक आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे वॉच कंट्रोल का एक ऑप्शन है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे my watch में आते हैं, फिर से आपको दिखाता हूँ, my watch में अगर हम आते हैं सो यहाँ से हम जाते हैं, यहाँ से वॉच सेटिंग्स में जाते हैं। वॉच सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ से देख सकते हो वॉच कंट्रोल का एक ऑप्शन है। तो वॉच कंट्रोल वाले ऑप्शन पे हम जाते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ से देख सकते हो आपको एक क्विक रिप्लाई का फीचर देखने के लिए मिलता है। तो क्विक रिप्लाई वाले फीचर पे हम क्लिक करते हैं। यहाँ से क्विक रिप्लाई को हम ऑन कर सकते हैं। यहाँ पे एक परमिशन मांगेगा, आपको ऑलो कर देना है, कुछ इस तरीके से ओके पे क्लिक करना है। एंड यहाँ पे एक ऑप्शन ओपन होगा एंड उसके बाद यहाँ पे हमें परमिशंस पे चले जाना है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हो परमिशंस का ऑप्शन है, इस पे चले जाना है। इस पे जाने के बाद यहाँ से एसएमएस का जो परमिशन है, यहाँ पे देख सकते हो एसएमएस है, इस पे क्लिक करना है एसएमएस पे एंड इसको जो है ऑलो कर देना है। ऑलो करने के बाद फिर से आपको बैक आ जाना है। बैक आने एप्लीकेशन पे बैक आने के बाद फिर से यहाँ पे क्विक रिप्लाई को जो है ऑन कर देना है। सो इस तरीके से क्विक रिप्लाई ऑन हो जाएगा। उसके बाद सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है कुछ इस तरीके से। सेव चेंजेस पे क्लिक कर देंगे तो ये अप्लाई हो जाएगा एंड ओके पे क्लिक कर देते हैं। एंड फिर से हम जाते हैं यहाँ पे क्विक रिप्लाई वाले ऑप्शन में।
एंड यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन है मैनेज क्विक रिप्लाई, तो मैनेज क्विक रिप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ से क्या क्विक रिप्लाई का ऑप्शन होना चाहिए वो भी यहाँ से आप एडिट कर सकते हो। सपोज ये देख सकते हो एक ऑप्शन है, यहाँ पेंसिल वाले आइकन पे मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ से मैं इसको यहाँ से कुछ और क्लिक, यहाँ से कुछ और मैं लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे I am busy लिख देता हूँ, ठीक है। यहाँ पे I am busy लिख देता हूँ, ठीक है। एंड यहाँ पे मैं सेव कर देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने हिसाब से कस्टमाइज़ करके मैंने कुछ क्विक रिप्लाई ऐड कर दिया। तो यहाँ से आप काफ़ी सारे कुछ एडिट कर सकते हो, अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे सेव चेंजेस पे क्लिक कर देना है। सेव चेंजेस पे क्लिक करने के बाद ये अप्लाई हो जाएगा एंड फिर से यहाँ से हम बैक आ जाते हैं। एंड चलिए एक बार फिर से आपको कॉल करके दिखा दूँ कि क्विक रिप्लाई किस तरीके से वर्क करता है। सो एक दूसरे स्मार्टफोन से मैं कॉल कर रहा हूँ इस स्मार्टफोन पे एंड मैंने कॉल कर दिया है वहाँ से। एंड अभी हम देखेंगे कॉल किस तरीके से आता है। सो देख सकते हैं कॉल आ गया है एंड उसके बाद देख सकते हैं क्विक रिप्लाई का ऑप्शन है नीचे एंड इस पर अगर हम क्लिक करते हैं, सो यहाँ से हम क्विक रिप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। सो फिर से सो देख सकते हैं क्विक रिप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद कंप्लीट क्विक रिप्लाई का ऑप्शन यहाँ पे ओपन हो रहा है एंड एक जो I am busy हमने कस्टमाइज किया था वो भी शो हो रहा है। सो, कुछ इस तरीके से कंप्लीट जो है आप क्विक रिप्लाई फीचर का यूज कर सकते हो। चलिए आगे और देखते हैं और फीचर्स का हम कैसे यूज कर सकते हैं। सो, यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन है क्विक रिप्लाई के नीचे जो ऑप्शन है वेक गेस्चर का। सो, यहाँ से आप राइज टू वेक फीचर को अपने हिसाब से ऑन ऑफ भी कर सकते हो एंड शेड्यूल भी कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो यहाँ पे डिस्टेंस का यूनिट किलोमीटर और माइल में चेंज कर सकते हो। यहाँ से टाइम फॉर्मेट को आप ट्वेल्व आवर और ट्वेंटी फोर आवर में आप चेंज कर सकते हो। इसी के साथ हम बैक आते हैं, कुछ इस तरीके से हम बैक आ जाते हैं। बैक आने के बाद फिर से यहाँ से अगर हम स्लाइड अप करते हैं तो ऐसे फाइंड my watch का यूज़ कर सकते हो। इसी के साथ और ऊपर हम स्लाइड अप करते हैं, यहाँ पे देख सकते हो एक स्पोर्ट्स स्कोर का ऑप्शन है। सो यहाँ पे हम स्पोर्ट्स स्कोर स्कोर को क्लिक करते हैं कुछ इस तरीके से एंड यहाँ से हमें एनेबल कर देना है। अगर हम मैं एक बार स्मार्ट वॉच में दिखा दूँ तो यहाँ पे अगर हम स्मार्ट वॉच पे स्लाइड अप करते हैं तो यहाँ से देख सकते हो enable score on app for live feed. तो यहाँ पे एनेबल नहीं है, जो भी क्रिकेट स्कोर वगैरह अगर हमें देखना है तो अभी हम नहीं देख सकते हैं। तो ये देखने के लिए यहाँ से हमें एनेबल कर देना होगा। तो यहाँ पे एनेबल now पे मैं क्लिक कर देता हूँ एंड फिर से एक ऑप्शन है, यहाँ से फिर से आपको एनेबल कर देना है। कुछ इस तरीके से देख सकते हैं एनेबल हो रहा है, तो यहाँ पे थोड़ा सा हमें वेट कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं सो यहाँ पे देख सकते हैं ये कंप्लीट यहाँ पे हंड्रेड परसेंट जो है सेटअप हो गया है। यहाँ पे हमें ओके पे क्लिक कर देते हैं। सो यहाँ पे देख सकते हैं अभी देख रहा है, शो कर रहा है नो मैचेस सिलेक्टेड, ठीक है। तो अभी मैच हमें सिलेक्ट करना है। सो यहाँ पे देख सकते हो नो रिलेवेंट मैच टुडे, मतलब अभी कोई मैच नहीं है। अगर कोई भी मैच होगा तो यहाँ पे शो करेगा, यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। एंड एक बार आप व्यू सेटिंग में जाके, यहाँ व्यू सेटिंग का ऑप्शन आएगा, यहाँ पे आप एक बार स्लाइड अप करना है, स्लाइड अप करना है एंड यहाँ से आप क्रिकेट में ओडीआई और टी ट्वेंटी अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो। एंड सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से जो भी मैच होगा आपको सिलेक्ट कर लेना है। अगर उस टाइम पे कोई मैच होगा तो यहाँ शो करेगा। एंड फ़ोन को जो है स्मार्ट वॉच से कनेक्ट रखना।
रखना है, स्मार्ट वॉच को फ़ोन से कनेक्ट रखना है, तभी जो आप लाइव स्कोर देख पाओगे। सो, कुछ इस तरीके से कंप्लीट स्मार्ट वॉच को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके एक एक फीचर्स यूज़ कर सकते हैं। एंड चलिए बता दो कुछ फीचर्स आप डायरेक्ट स्मार्ट वॉच से क्या यूज़ कर सकते हो। अगर आप डिस्प्ले पे कुछ इस तरीके से प्रेस करके रखते हो तो कुछ वॉच फेसेस आप वॉच से चेंज कर सकते हो। इसी के साथ अगर आप डिस्प्ले पे स्लाइड अप करते हो तो लाइव क्रिकेट मैचेस के स्कोर देख सकते हो। एंड वहीं अगर आप इस साइड स्लाइड करते हो तो नोटिफिकेशन देख सकते हो। यहाँ से आप म्यूजिक कंट्रोल का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से sleep monitoring, heart rate monitoring, S P O two monitoring and यहाँ से steps count, calories count and distance count का यूज़ कर सकते हो। एंड इन्हीं सेम फीचर का आप यूज़ कर सकते हो कुछ इस साइड भी अगर आप स्लाइड करते हो। एंड इसी के साथ बात करें अगर हम स्लाइड डाउन करते हैं तो यहाँ से बैटरी परसेंटेज, टाइम देख सकते हो, डेट देख, यहाँ पे डेट देख सकते हो और डे देख सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप देख सकते हो और कुछ फीचर्स का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से ब्राइटनेस एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से आप सेटिंग्स में जा सकते हो। सेटिंग्स में अगर आप जाते हो कुछ इस तरीके से, यहाँ से वॉच फेसेस चेंज कर सकते हो। स्क्रीन स्लिप का एक ऑप्शन है, यहाँ से आप सेट कर सकते हो कितने सेकंड बाद जो है डिस्प्ले ऑफ होना चाहिए, तो वो यहाँ पे आप सेटअप कर सकते हो। इसी के साथ बात करें यहाँ पे रिंगटोन का ऑप्शन है, रिंगटोन वाले ऑप्शन में जाते हैं। फिर से यहाँ पे रिंगटोन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे टू टाइप्स के रिंगटोन देखने के लिए मिल जाते हैं। दो तरीके के रिंगटोन यहाँ पे देखने के लिए मिलते हैं जो कि सेट कर सकते हो, जो कि कॉल आने पे रिंग करेगा। ऑल्सो यहाँ से आप साइलेंट मोड पे भी यूज़ कर सकते हो। एंड इसी के साथ बात करते हो वेक गेस्चर का आप यहाँ से भी आप यूज़ कर सकते हो। वाइब्रेशन की इंटेंसिटी यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो। इसी के साथ बात करें तो यहाँ से आप सिस्टम में जाके जो है यहाँ से restart, power off and reset कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ से डाउनलोड ऐप पे भी क्लिक करके इसको स्कैन करके जो इसका boat crest app डाउनलोड कर सकते हो। अबाउट में जाके तो आप वॉच के बारे में देख सकते हो। इसी के साथ बैक आते हैं एंड ये जो साइड में आप बटन देख रहे हैं इसको अगर हम एक बार प्रेस करेंगे तो मेनू ओपन हो जाएगा। मेनू में जो ये कॉल वाला ऑप्शन है अगर हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप नंबर डायल करके कोई भी आप कॉल डायरेक्ट कॉल कर सकते हो। ऑल्सो यहाँ पे फ़ोन बुक का ऑप्शन है, तो जो एक हमने कॉन्टैक्ट सेव किया वो देख सकते हैं यहाँ शो हो रहा है। एंड कुछ इस तरीके से कोई भी कॉन्टैक्ट आप सेट करोगे तो यहाँ शो होगा, यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करके आप कॉल भी कर सकते हो। यहाँ से आप कंप्लीट जो है कॉल हिस्ट्री वगैरह व्यू कर सकते हो। इसी के साथ बैक आते हैं एंड फिर से हम बैक आ जाते हैं। यहाँ पे एक्टिविटीज़ में जाके आप स्पोर्ट्स मोड का यूज़ कर सकते हो। ऑल्सो बात करते हो स्पोर्ट्स रिकॉर्ड देख सकते हो, यहाँ से heart rate monitoring, S P O two monitoring and यहाँ से स्लीप मॉनिटरिंग का भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ से ब्रीथ एक्सरसाइज भी आप कर सकते हो। सो काफ़ी अच्छी चीज़ है ये। इसी के साथ बात करते हो यहाँ से भी आप नोटिफिकेशन मैसेजेस वगैरह देख सकते हो। यहाँ से आप स्टॉप वॉच एंड टाइमर का यूज़ कर सकते हो। यहाँ से भी आप अलार्म का यूज़ कर सकते हो एंड स्मार्ट वॉच से ये अलार्म भी ऐड कर सकते हो। इसी के साथ आगे बात करते हो यहाँ से आप फ्लैश लाइट का भी यूज़ कर सकते हो। सो फ्लैश लाइट का भी यूज़ कर सकते हो जो कि डिस्प्ले ही आपका as a flash light work करता है। इसी के साथ बात करते हैं यहाँ से कैमरा कंट्रोल, म्यूजिक कंट्रोल का यूज़ कर सकते हो, फाइंड my phone का यूज़ कर सकते हो। फाइंड my phone आप अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपका फ़ोन जो है रिंग करना स्टार्ट हो जाएगा। बस आपका फ़ोन जो है स्मार्ट वॉच से कनेक्ट रहना चाहिए।
इसी के साथ यहाँ से भी आप सेटिंग्स में जा सकते हो, यहाँ से आप वॉइस असिस्टेंट का भी यूज़ कर सकते हो। अगर आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके इस पर क्लिक करने के बाद फिर से अगर आप इस पर क्लिक करोगे, कुछ इस तरीके से हम क्लिक कर देते हैं, तो आपके फ़ोन में जो है आपका असिस्टेंट, गूगल असिस्टेंट जो भी होगा असिस्टेंट, वो ऑन हो जाएगा। एंड डायरेक्ट आप अपने स्मार्ट वॉच से कमेंट देके डायरेक्ट आप कोई भी सर्चेस वगैरह कर सकते हो। सो कंप्लीट स्मार्ट वॉच को स्मार्टफोन से कनेक्ट करके एक एक फीचर्स आप कुछ इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। बाकी कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है फ्रेंड्स, thank you.